Yes, good evening everyone. Myself Ashish Suryawanshi, Director of Divine Touch Healing Center, the Human Garage. And we run our therapy center along with the academy also, where we teach the holistic healing approach to the healer. और हमारा एक मिशन है, मिशन हर घर हीलर। हर घर में जो है हमें एक हीलर लाना है। तो अभी हम हर गांव हीलर मिशन के साथ काम कर रहे हैं। स्टेप बाय स्टेप हर गांव में हमारा एक कोऑर्डिनेटर भी रहेगा who can teach to others, और फिर हम हर घर हीलर तक जो है आगे जाएंगे। So now we are trying to make a team of hundred such healers कि जिन्हें अ, सब नॉलेज है। मतलब जैसे आप बोन सेटिंग में बोलता हो या कायरोप्रैक्टिक है, तो लोग जनरली वो देखते हैं कि सर ये सब हड्डियां मुझे चटकाने आएगी क्या, आवाज़ आता है क्या, और मुझे आवाज़ निकालना है, या पेशेंट भी आपके पास वही वीडियो लेके या इमेज लेके आता है। और अभी सिनेरियो में ये देख रहा हूँ कि मार्केट में बहुत ट्रेनिंग्स जो है वो स्टार्ट हो गई, हम चार साल से है इसमें। तो उसमें नॉन टेक्निकल चीज़ों के साथ में जो ट्रेनिंग्स हो रही है, या फिर इन जनरली अगर नी पेशेंट आता है, नी का प्रॉब्लम है, तो जनरली आपको सिखाया जाता है कि नी का मैनिपुलेशन कैसे करना है। बट सच में आप वो केस में पेशेंट को ट्रीट कर रहे हो कि और इंजर कर रहे हो, ये सोचने की ज़रूरत है। तो आप जब भी कोई ट्रेनिंग लेते हो तो सिर्फ कितने टेक्निक सिखा रहे हैं, या फिर मुझे पूरे हड्डियां बजाने को मिल मिल गया, सीखने आ गया, मतलब मैं हीलर बन गया, ऐसा नहीं है। वो तो नाई के पास तो अपने से भी बेटर टेक्निक्स होती है ना। तो आप बोन सेटिंग अगर देखेंगे तो उसके एडवर्स इफेक्ट भी बहुत है। सर्वाइकल में अगर हाई थ्रस्ट मैनिपुलेशन करने के बाद बहुत सारी इंजरीज भी आप देखेंगे तो हुई है, ये चीज़ें सामने नहीं आती है। तो ये केस में प्रॉपर असेसमेंट डायग्नोसिस पे काम होना ज़रूरी है। अभी असेसमेंट डायग्नोसिस आपको सिखाएगा कौन, उसके लिए वैसा फैकल्टी होना भी ज़रूरी है कि जिसे वो सब नॉलेज है और वो आपको आपकी भाषा में जो आपको समझ में आए वो भाषा में आपको सिखाए। तो ये सब जो है डिवाइन टच का अप्रोच जो है एक हीलर सोसाइटी को देना। अगर आप कोई पेशेंट या फिर कोई प्रॉब्लम ठीक नहीं कर पाते हो, इट्स ओके, बट आपके वजह से कोई पेशेंट बिगड़ना नहीं चाहिए, ये चीज़ के ऊपर हमें जो है फोकस रखना ज़रूरी है। ठीक है, तो आज हमारे साथ अ, हमारे एक्सपर्ट अवेलेबल है Neeraj Shah sir, the healer of Divine Touch. Neeraj sir, good evening.
Sir will be online shortly. Yes, yes sir, good evening, good evening sir. तो sir is busy in his center with patient. Now he has taken a time for us.
Sir five minutes, just five minutes, patient हो गया है. I will connect in five.
Okay, you are reconnecting in 5 minute.
Yes, yes,
Yes sir, be online. Uh, let us introduce each other.
yes.
So आप में से, uh, जो भी लोग कनेक्ट हुए हैं, either you can unmute your mic और, uh, you can post in a chat कि आप कहाँ से हो, कौन से सिटी से हो, आप क्या प्रैक्टिस करते हो, फ्रेशर हो या फिर प्रैक्टिशनर हो, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, और अगर डॉक्टर रहेंगे इसमें तो पहले ही इन्फॉर्म कर दो, so the way we will conduct the session. So हम जान लेते हैं फटाफट। ये जो आप वेबिनार जनरली ऑनलाइन अटेंड करते हो ये वैसा नहीं है, it's online session for the interaction. यहाँ पे ऐसा पीपीटी का मेरा अगर सेशन देखेंगे तो यूट्यूब पे आपको बहुत मिल जाएंगे, आप में से कई लोगों ने देखे भी होंगे। तो आज हम क्या है कि ये तो पीपीटी चलेगा ही सामने, but we will go much more interactive. ठीक है, तो आपको ये डिस्कशन में पार्ट लेना है और आज हम ये अप्रोच, अ, समझने का कोशिश करेंगे कि अगर हमें हीलिंग प्रोवाइड करना है तो हमें किन-किन चीज़ों पे ध्यान रखना ज़रूरी है, क्या-क्या सिस्टम्स जो है किसी पेन में इन्वॉल्व होते हैं। जैसे naturally we have, uh, muscle system, skeletal system, visceral system, nervous system. So such kind of systems we have and all of those systems work together in a collaboration. तो आप जब भी आपके पास कोई पेशेंट आता है या फिर कोई पेन लेके आता है या कोई भी फिजिकल इशू लेके आता है, तो उसका रूट कॉज क्या है ये आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। कभी-कभी, अ, पेन सिमिलर होता है बट उसका रूट कॉज जो है स्केलेटल नहीं होके visceral भी होता है, या फिर आपको रूट कॉज से अगर कोई स्केलेटल या मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम रिजॉल्व करना है तो उसमें visceral ऑर्गन्स का भी मोबिलाइजेशन या फिर इन्वॉल्वमेंट जो है वो आइडेंटिफाई करके उस पर अगर काम करते हो तो आप कंप्लीट हीलिंग जो है किसी, अ, कस्टमर को दे रहे हो। ओके, सो हमारा जो वर्कशॉप है, पहले हम भी मतलब बोन सेटिंग लेते थे, फिर हम we will start convincing people कि आप I S T M सीखो, मायोफेशियल रिलीज सीखो, मसल पे काम करो। आप अगर, अ, चटका भी दोगे या स्पाइन को आप अलाइन भी कर लोगे, बट मसल पे अगर आप काम नहीं करेंगे तो then muscle will again pull that spine and उसका एनाटॉमी फिर से बिगड़ जाएगा। सही है कि नहीं? तो वो बोलते नहीं सर हम एस टी टी करते हैं, हम मसल रिलीज करते हैं, हम कपिंग करते हैं, लेकिन उससे सच में मसल टोन हो रहा है क्या? जो फेशिया क्रिएट हुआ है मसल चेन में वो रिलीज हो रहा है क्या? ये देखना बहुत ज़रूरी है। और ऐसा नहीं है कि अगर मुझे शोल्डर में पेन है या फिर, अ, सर्वाइकल इशू है, लंबर इशू है, तो मुझे लंबर पे ही काम करना चाहिए, मसल पे।
ओके, वो जो वहाँ पे एनाटॉमी चेंज हुआ है उसका रूट कॉज कहीं फीट में भी आ सकता है। So that muscle change you have to identify, identify you have to identify that where that fascia got disturb, और वहाँ पे उसको रिलीज करके टोन करना जरूरी होता है। तो ये हो गया कि जैसे अलाइनमेंट हमने bones और स्पाइन का किया, वैसे हमने muscle का भी किया। Then will come to the visceral. Okay, so internal body organs है, उनका इसके साथ कैसे रिलेशन है और उन पे भी हमें पेशेंट को क्या रेमेडीज देना है, ये भी सीखना जरूरी है। सो then हमने क्या किया कि बोन सेटिंग के साथ एमएफडी और आईएसटीएम कंपलसरी कर दिया। फिर हमने लास्ट टू से वर्कशॉप्स में हमने क्या किया कि we convince people to go for the visceral because they are not use to pay the fees for all three workshop. तो ये सब चीज़ें होती थी और लोग बोलते थे सर आप तो इतना लेते हो, बाहर तो आपसे पचास टक्का या बीस टक्का में ही सिखा रहे। तो फिर हमें मालूम है कि बाद में जाके अगर पेशेंट आपके पास बार बार आएगा और आपको अगर वो प्रॉब्लम का कॉज ही नहीं समझ में आएगा कि अरे मैं तो सब कर लिया फिर भी प्रॉब्लम क्या है, तब आपको ये ढूंढना पड़ेगा। तो उसमें से क्या होता है कि सौ में से दो लोग ही ये आंसर ढूंढते हैं, बाकी तो जो चल रहा है ना वो करते ही रहते और जो अननेसेसरी दूसरे किसी के बॉडी को ट्रॉमा में डालते रहते जिसकी जरूरत ही नहीं रहती। तो हम खेल रहे हैं किसी के बॉडी के साथ और हमें उसका कोई भी राइट नहीं है, ये हमें समझना बहुत जरूरी है। और दूसरा एक बात मैं बोल देता हूँ कि बहुत से बोन सेटर क्या करते हैं, जनरली पैटर्न क्या है बोन सेटिंग का जो हमने देखा है या फिर हम भी जाते हैं कभी अ, देखने के लिए, तो अ, अगर कोई बंदा आता है उसका कोई भी प्रॉब्लम रहे, हम्म, अ, वो एमआरआई लेके आता है, कुछ लेके आता है, अभी इसमें से वो कितना समझ में आता है उसमें, या फिर ये पेशेंट मुझे कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है या मुझे करना है कि नहीं करना है ये कुछ मालूम नहीं, बस अ, कुछ देखा, देखने जैसा किया और फिर शुरू हो गए। तो उनका पैटर्न फिक्स रहता है, पेशेंट लेटा नहीं कि पैरों की उंगली से स्टार्ट किया सीधा गर्दन तक चटका दिया पूरा बॉडी, हो गया आपका ट्रीटमेंट। अभी उसमें तीर लग गया तो लग गया निशाने पे, बराबर। लेकिन इसमें क्या हो रहा है कि जो पूरा पूरा बॉडी ने कभी ये जर्क हाई थर्स्ट देते हैं, अभी हाई थर्स्ट की सच में जरूरत है क्या इन केस ऑफ पेशेंट, ये भी सोचना जरूरी है। तो पूरे बॉडी ने ये कभी एक्सपीरियंस नहीं किया है और आप पूरे बॉडी को मैनिपुलेशन कर देते हो विद द हाई थर्स्ट, तो पूरा बॉडी जो है वो ट्रॉमा में आ जाता है। It is not habitual for this, तो अचानक से उसके साथ दुर्घटना हो जाती है और इसके एडवर्स इफेक्ट बॉडी पे दिखने लगते हैं और वो स्टेप बाय स्टेप वो धीरे धीरे होते हैं।
हमारे पास खाने के लिए
तो पेशेंट को तो ऐसे नहीं लगेगा ना कि इनके वजह से हुआ है, या कुछ केस में ऐसा होता भी है कि पेशेंट का पेन बहुत बढ़ जाता है, फिर आपको सोचता नहीं कि क्या करो, फिर ये करो वो करो इसको कॉल करो।
कई दफा तो हमने देखा है कि रिब स्लिप हो गया है या स्पाइन फ्रैक्चर कर दिया है, तो ये भी चीजें होती है। तो आपको बहुत सावधानी से और समझ के ये चीज करना है और डायरेक्ट टेक्निक कभी भी अप्लाई नहीं करना है डायरेक्टली। अगर मेरा सर्वाइकल में प्रॉब्लम है और मैं सीधा सर्वाइकल को ही मोबिलाइज कर रहा हूँ, वो ऑलरेडी स्ट्रेस में है और मैं उसको ही मोबिलाइज कर रहा हूँ, तो वो तो और इंजुरी बढ़ा रहे हैं हम। लेकिन वहां पे लोड क्यों आया है या फिर नी पे कम, नी स्ट्रेस में क्यों है, because बॉडी वेट जो है अदर पार्ट्स पे प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रहा है। तो वो कहाँ पे एग्जैक्टली डिस्टॉर्ट हुआ है वहां पे हम लोग काम करेंगे, अदर बॉडी पार्ट के ऊपर काम करेंगे, वहां का अलाइनमेंट करेंगे, तो यहाँ का लोड जो है वो रिलीज हो जाएगा और फिर ये जॉइंट फ्री हो जाएगा। देन ऑन थर्ड या फोर्थ सिटिंग पे आप उसको डायरेक्टली मोबिलाइज कर सकते हो। ओके, तो ये सब कंसेप्ट है। ये बात करूंगा तो क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और क्या हो रहा है ना, ये सब देखा है। और हम जितने भी लोग इसमें जुड़े हैं, ये हम सबका एक अलग-अलग प्रोफेशन रह चुका है, but we all are passionate about this. और ये सब थेरेपी को सोसाइटी तक लेके जाना, लोगों को ये अप्रोच अल्टरनेटिव ना होके लोगों ने हमें प्राइमरी ट्रीटमेंट के स्वरूप में देखना चाहिए और हमारे पास लोग आने चाहिए। ये अप्रोच लोगों तक लेके जाना, ये मिशन के साथ, विजन के साथ डिवाइन टच काम कर रहा है। So please don't compare Divine Touch with the any other ads you come across. और डिवाइन टच के नाम से भी अभी एड चल रही है, इसीलिए मैंने जानबूझ के यहाँ पे आर डाल दिया है। So it is registered. If you come across such kind of ad, we have our all legal से लेके मेडिकल हेल्थ से लेके सब कंसल्टेंट है। So we will take action on it. Okay, so वो भी आप हमें रिफ्लेक्ट कीजिए। Yes Neeraj sir, welcome. Neeraj sir, can you hear me?
Yes sir, good evening everyone.
Good evening sir. Chat में कुछ uh, लोगों ने रिप्लाई किए हैं, what they are doing.
Okay.
I will read. Mohammad Irfan Bhatt sir, he is a BPT.
Yes.
Varun Kumar sir is a gym trainer, he is from Bangalore.
Yeah.
And Vinod Gore sir is a acupressure therapist from Guwahati, Assam.
Acupuncture therapy. Yeah.
Yes, Vinod ji, good evening. You have already registered, sir, few days before. Tomorrow we have a session, first session, first online session of our batch. Okay.
Okay sir.
Yes, welcome, sir. Mm, yes, sir, Neeraj sir, you can continue.
Yes sir.
So good evening everyone. हम
Good evening sir. Good evening, good evening.
we are here for our traditional Indian bone setting workshop, which is 3 days hands-on workshop. आप ये स्क्रीन पे आप लोग सब देख सकते हो। हेडिंग, हेडिंग यू आप सब लोग जो है ये जो इमेज है उसका हेडिंग आप सब पढ़िए, root cause healing, 3 days hands on workshop. So root cause healing क्यों? क्योंकि ट्रीटमेंट दो तरह की होती है, एक सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट और एक है रूट कॉज को। So we treat the root cause and not the symptom. मतलब फॉर एग्जांपल पेशेंट अगर नेक पेन के लिए आ रहा है आपके पास, तो हम नेक पेन को ट्रीट नहीं करते हैं, हम नेक पेन क्यों हो रहा है इसका रूट ढूंढते हैं, उसका कॉज ढूंढते हैं, फिर उसको ट्रीट करते हैं। तो इसमें जो है हमारे जो मोडेलिटीज है, तो सिर्फ कायरोप्रैक्टिक करके आपको रिलेस, अ, रूट कॉज मिलेगा क्या? नहीं। सो कायरोप्रैक्टिक के साथ आपको आईएसटीएम भी करना पड़ेगा। So ISTM is instrument assisted soft tissue mobilisation. फिर सिर्फ कायरोप्रैक्टिक और आईएसटीएम करके रिजल्ट मिलेगा या रूट कॉज ट्रीट होगा? उसमें भी नहीं होगा। तो फिर उसमें मायोफेशियल डिकम्प्रेशन होगा। और ये तीनों यूज कर लिया आपने, फिर भी आपको रूट कॉज आइडेंटिफिकेशन नहीं हो रहा है, या आपके पेशेंट का पेन जो है वो कम नहीं हो रहा है, या आपको कुछ, आ, अभी भी ऐसे लग रहा है कि कुछ, आ, बाकी है ट्रीटमेंट में, तो फिर आता है visceral. So visceral, visceral manipulation. Visceral manipulation मतलब हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स है, liver, kidney, spleen, ovaries, bladder, stomach, ileocecal valve, ये सारे जो visceral ऑर्गन है, जैसे हमारे बॉडी के जॉइंट मूव करते हैं वैसे ये ऑर्गन्स भी मूव करते हैं। तो जब ऑर्गन की मूवमेंट, मोबिलिटी, मोटिलिटी रिस्ट्रिक्ट होती है तो उनका फंक्शन एबनॉर्मल होता है। So it's a total complete, यही जो है ये इमेज में जो भी आपको ट्रीटमेंट मॉडलिटीज दिख रहे हैं, ये सारे, अ, मॉडलिटीज जो है हम खुद हमारे पेशेंट पे हम इसको यूज करते हैं और जिससे हमको अच्छे रिजल्ट आते हैं, और वही हम आपको सिखाएँगे 3 डेज में।
सर आप ये मोडालिटीज के बारे में थोड़ा जानकारी दे देंगे कि हमने अभी ये कंपलसरी कर दिया है ये सब मोडालिटीज हमारे वर्कशॉप में, जिसको ये चारों सीखना है वही आएगा।
सो, बहुत सारे जी जी
हाँ, ओल्ड स्टूडेंट है कोई हमारे से सीख चुका है, जैसे बोन सेटिंग बाहर तो बहुत लोग सीखे हैं, लेकिन डिफरेंस है जो बाहर सीखते हो और Divine Touch में सीखते हो, इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है।
जी
आपको ये चीज़ें कहीं देखने भी नहीं मिलेगी, because we, get taught by the foreign faculties. और जो भी है हमने खुद यहाँ पे डेवलप भी किया है थ्रू द रिसर्च और एक्सपर्ट के साथ में इनडायरेक्ट टेक्निक्स भी हमारे पास है, तो ये हमें डिफरेंशिएट करता है। तो सबको जो है सब चीज़ों से गुजरना इसमें ज़रूरी है। Yes sir.
एक पानी।
सर तो मैं इफ your due permission, मैं जितने भी हमारे हीलर्स आज हमको ज्वाइन हुए हैं, मैं उनको एक सवाल पूछना चाहूंगा। एवरीवन, हम सब लोगों का, हमारे बॉडी का ऐसा कौन सा पार्ट है जो सबसे पहले ग्राउंड के कनेक्ट में आता है? एवरीवन, चैट बॉक्स में आप आंसर डाल सकते हो। एवरीवन, तीन लोगों ने जवाब दिया है। Yes, good everyone. Yes, so foot, foot are foundation of our body. So feet is the first, first part जो है हमारे बॉडी का, पैर जो है वो हमारे ग्राउंड के कनेक्ट में आते हैं, और फीट ही वो पार्ट है जो सबसे एंड में हमारे बॉडी का पार्ट है जो सबसे एंड में जो है उसका लास्ट कनेक्शन ग्राउंड से निकलता है जब हम रात को सोते हैं। सो एवरी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम जो है वो every problem starts with your feet. पैरों के नीचे जमीन, पैरों के नीचे बॉडी का कुछ नहीं है और सिर के ऊपर बॉडी का कुछ नहीं है। सो नेक पेन का पेशेंट आता है तो उसका कनेक्शन आपको पैरों में मिलेगा। अगर बैक पेन का पेशेंट है उसका कनेक्शन आपको पैरों में मिलेगा। अगर लीवर का प्रॉब्लम है उसका कनेक्शन आपके पैरों में मिलेगा। क्यों? क्योंकि पैरों पे आपका पूरा बॉडी स्ट्रक्चर खड़ा है।
तो आप जब तीन दिन के लिए आओगे तो वहां पे आपको root cause, posture analysis, history taking, counselling, ये सारी चीजें क्यों जरूरी है उसका भी आपको ट्रेनिंग दिया जाता है। क्योंकि सारे जो प्रॉब्लम है वो पैरों में होता है। बॉडी का जो बायोमैकेनिक्स है, ये अगर आप यहाँ पे इमेज देखोगे, एक रेड इसमें आपको इम्बैलेंस बॉडी दिखेगी और एक बैलेंस बॉडी दिखेगी। तो इम्बैलेंस बॉडी के इसमें अगर आप उसका लेफ्ट लेग देखोगे तो उसमें आपको दिखेगा एंकल कोलैप्स। ये कब होगा? जब उसका लो आर्च होगा। तो उसमें जब डिफॉर्मिटी होगी तो उसका इम्पैक्ट जो है हमारे हिप पे जाएगा, हिप की वजह से स्पाइन पे जाएगा, स्पाइन के बॉडी सेल्फ करेक्शन करना शुरू करेगी। आप देखोगे कि सब बायोमैकेनिक काइनेटिक चेंज जब डिस्टर्ब हो जाती है पैरों की वजह से तो ऊपर ये सब होता है। तो जब अभी आप देखोगे जो वो एरो है यहाँ पे सेंटर में, जो नेवल के बीच में जो सेंटर में है, तो जब पोस्चर डिफॉर्मिटीज हो गई तो हमारा राइट साइड में जो लीवर है, राइट साइड में लीवर और दोनों साइड राइट लेफ्ट किडनी, वो दोनों भी कंप्रेशन में हो जाएगी। तो आपने कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट से इसको मैनिपुलेशन करके उसको करेक्शन किया, आपने पेल्विस करेक्शन किया, सैक्रम करेक्शन किया, सर्वाइकल करेक्शन किया, लेकिन उसकी वजह से जो ऑर्गन का करेक्ट, जो ऑर्गन कंप्रेशन में गए उसको क्या किया, उसको तो आपने वैसे ही छोड़ दिया, क्योंकि लीवर का कनेक्शन सीधे राइट शोल्डर से है। अगर आपके पास फ्रोजन शोल्डर का पेशेंट आता है, आप देखोगे 80% जो है वो पेशेंट डायबिटिक रहेगा। तो डायबिटीज क्यों हो रही है? क्योंकि लीवर का फंक्शन नॉर्मल नहीं है। तो जब आप कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट से पोस्चर करेक्शन हुआ, लेकिन इंटरनल का क्या किया, इंटरनल वैसे ही छोड़ दिया। सो उधर क्या काम में आएगा, visceral मैनिपुलेशन आएगा। सो visceral मैनिपुलेशन करना जरूरी है, क्योंकि आपने कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट तो कर दी लेकिन उसका बैक पेन नहीं जा रहा है। अभी 90% बैक पेन क्यों होता है? क्योंकि कॉन्स्टिपेशन, ब्लोटिंग, एसिडिटी, ये आजकल हर किसी को होता है। तो एक्सेस कॉन्स्टिपेशन होगा तो एक्सेस हवा बिल्डअप होगी, वो जाके स्पाइन को कंप्रेस करेगी हर ब्रीद इन ब्रीद आउट को, तो उसको बैक पेन होगा। तो आपने लंबर रोल मैनिपुलेशन कर लिया, लेकिन आईएसटीएम कर लिया, मायोफेशियल डिकम्प्रेशन कर लिया, लेकिन उसको रिजल्ट जो है रात हंड्रेड परसेंट नहीं आती है। क्यों नहीं आती? क्योंकि उसका ब्लोटिंग, कॉन्स्टिपेशन आपने क्लियर ही नहीं किया है। इसीलिए फिर उसमें आपको visceral मैनिपुलेशन करना पड़ेगा, आपको उसका लीवर मैनिपुलेशन करना पड़ेगा, आपको उसका इलियोसिकल वॉल्व मैनिपुलेशन करना पड़ेगा, आपको ड्यूडेनम फ्लेक्सर मैनिपुलेशन करना पड़ेगा, सिग्मोइड कोलन मैनिपुलेशन करना पड़ेगा।
Ascending colon, descending colon, transverse colon, ये भी मैनिपुलेशन करना पड़ेगा। तो इसीलिए ये जो पूरा है, आपको कायरोप्रैक्टिक बहुत जगह पे सिखाएँगे। कायरोप्रैक्टिक भी बहुत सारे वर्कशॉप जो कंडक्ट करते हैं, आप उनको पूछाओ कि आप हमको थ्रस्ट कौन से सिखाओगे, और आपको जवाब क्या मिलता है आप ऑब्जर्व कीजिए। कायरोप्रैक्टिक जो है ये ऑस्टियोपैथी का एक ब्रांच है जिसमें आपको H V L A, L V L A techniques होती है। H V L A technique होती है high velocity low amplitude thrust, L V L A technique होती है low velocity low amplitude thrust. तो उसमें से एग्जैक्टली आप कौन से सीखते हो। और दूसरा होता है H V H A, that is high velocity high amplitude thrust, जो हर हर जगह पे ये सिखाया जाता है, high velocity high amplitude thrust. तो सच में ये जरूरी है क्या? नहीं है। आप एच वी एल ए से या एल वी एल ए से भी पेशेंट का मैनिपुलेशन कर सकते हो। और ऑस्टियोपैथी में body is one unit, so अगर आपको मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम है तो आपको visceral भी है, अगर आपको visceral प्रॉब्लम है तो आपको कहीं ना कहीं मस्कुलोस्केलेटल से रिलेटेड है। सो, इसीलिए ये जो तीनों तीनों ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल है जिसमें आपको bone setting, traditional Indian bone setting, I S T M, myofascial decompression और visceral मैनिपुलेशन, क्योंकि हमारा बॉडी जो है वो फेशिया कंट्रोल सिस्टम है। Everything is anything anywhere everywhere, जहां पे भी कुछ भी है it is control through fascia. तो जब ये फेशिया एडहेशन में जाता है तो ये सारे प्रॉब्लम होते हैं। तो आईएसटीएम से आप क्या करोगे, आप सुपरफिशियल फेशिया रिलीज करोगे। मायोफेशियल डिकम्प्रेशन से आपको आप निगेटिव प्रेशर क्रिएट करोगे, और visceral से आप डीप फेशिया रिलीज करोगे मैन्युअली, जो हम आपको सिखाएंगे। ये हमारा visceral मैनिपुलेशन का वर्कशॉप था, पुणे में हुआ था। ये सर एक्सप्लेन कर रहे हैं, लीवर मैनिपुलेशन एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो कायरोप्रैक्टिक ही सिर्फ ट्रीटमेंट है या नहीं है, आपको पेशेंट को इंटरनली एक्सटर्नली पूरा हील करना पड़ेगा, तभी जाके आप हंड्रेड परसेंट जो है पेशेंट को उस पेन से राहत दिला पाओगे। आपको पोस्चर एनालिसिस, पोस्चर असेसमेंट, ये पार्ट किसी भी कायरोप्रैक्टिक वर्कशॉप में नहीं सिखाया जाएगा। क्यों नहीं सिखाया जाएगा? क्योंकि वो वहां पे आप कायरोप्रैक्टिक सीखने आए हो, लेकिन हम आपको कायरोप्रैक्टिक क्यों करना है या पेशेंट को कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट की क्यों जरूरत है, उसका रूट कॉज हम आपको सिखाएंगे, समझाएंगे, वो करके दिखाएंगे और फिर आपको करेक्शन करेंगे। तब जो है पेशेंट को हंड्रेड परसेंट आप बोल सकते हो कि आपने आ, हर तरीके से उसको उसके दर्द से छुटकारा पाने के लिए आपने उसको हेल्प किया है।
तो रूट कॉज ट्रीटमेंट के लिए आपको रूट की मतलब उस पेशेंट के परेशानी की जड़ में जाना पड़ेगा, तभी आप उसको ट्रीट कर पाओगे। तो बॉडी इज वन सिस्टम, तो आपको मस्कुलोस्केलेटल, visceral, muscle, हर चीज पे काम करना पड़ेगा। यही सब हमने पूरा क्लब करके हमने सीख के ये क्लब किया है और एक ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल बनाया है जो हम हमारे पेशेंट्स को भी हमारे ओपीडी में ट्रीट करते हैं और वही हम आपको सिखाएंगे। उसमें ऐसा कुछ नहीं होगा कि जो हम करते वो आपको नहीं सिखाएंगे या जो आपको सिखा रहे हैं वो हम वो करते नहीं है, हम आपको ऐसे ही है वही सिखा रहे हैं, ऐसा नहीं। जो हम करते हैं जिससे हमको पेशेंट को हम राहत देते हैं, रिजल्ट मिलते हैं, रिजल्ट ओरिएंटेड ट्रीटमेंट करते हैं, वही हम आपको तीन दिन में सिखाएंगे। अभी बहुत सारे लोगों को ये क्वेश्चन होगा कि तीन दिन में कैसे सीख पाएंगे। तो तीन दिन में हमको आपको कंसेप्ट सिखाना है, एग्जैक्टली आपको करना क्या है, और फिर जब आपको कंसेप्ट समझ में आएगा तो आप उसको आपके हिसाब से उस पर इम्प्रोवाइजेशन करके आप आपका ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल बना सकते हो। तीन दिन में मान लो कि अगर ट्वेंटी हीलर्स की बैच होती है तो एक, एक हीलर को उन्नीस अलग-अलग तरह के बॉडी टाइप पे प्रैक्टिस करने को मिलेगी वो तीन दिन में। सो ऑटोमेटिक मतलब उन्नीस अलग-अलग तरह के पेशेंट, बॉडी स्ट्रक्चर, प्रॉब्लम, इन सब पे उसको ट्रीटमेंट करने को मिलेगा हैंड्स ऑन। तो ऑटोमेटिकली आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है। फिर आपको कंसेप्ट समझ में आ गया, एक बार कंसेप्ट समझ में आ गया तो आप ट्रीटमेंट कर सकते हो। तो it's all about identifying the root cause. Patient आपके पास आ रहा है, मतलब हम आपको सिखाएंगे, पेशेंट जब आपके पास चलते आ रहा है उसने आपको बताने के पहले आप पेशेंट को पूछोगे कि आपको राइट साइड में कमर में दर्द हो रहा है या लेफ्ट साइड शोल्डर पेन हो रहा है या राइट, अ, नेक में पेन हो रहा है या राइट नी में पेन हो रहा है। वो पेशेंट ने बताने के पहले ही आप उसको बता दोगे तो वहां पे पेशेंट को लगेगा कि मैंने तो, मैं पहली बार इनको मिला हूं, मैंने अभी तक उनको कुछ बताया नहीं, वो रिपोर्ट उनको दिखाया नहीं, फिर भी वो मुझे कैसे पहचान लिया कि मुझे यहाँ पे पेन है या इसी कंप्लेन के लिए क्या है। तो इसमें हम कोई मैजिक नहीं करते हैं, ये लॉजिक है, ये बायोमैकेनिक्स है। तो हम आपको तीन दिन में वही सब सिखाएंगे। लॉजिक, कोई भी चीज इलॉजिकल हम आपको नहीं सिखाएंगे, जिसका लॉजिक है वही हम आपको सिखाएंगे। Yes sir,
Yes, so thank you sir, बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन आपने दिया है।
yes sir,
और मैंने मैसेजेस भी किए थे अ, कि जैसे हम मैसेज में मैंने एक्सप्लेन किया था कि what we are exactly going to learn. तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि टेक्निक्स तो आप तीन दिन में परफॉर्म कर लेंगे, बट क्या होता है कि एक एग्जांपल देता हूँ कि तीन दिन में कैसे सीख पाएंगे।
yes,
तो ये it's not a journey of three days, it's a journey of three months और Far far above that आप जितना भी एक्सप्लोर करना चाहते हो खुद को, we will keep on nurturing you. तो इसमें प्रोसेस कैसे होता है कि जैसे ही आपने रजिस्ट्रेशन किया वर्कशॉप के लिए, तो थ्री वीक्स पहले से ही हमारा वीकली एक ऑनलाइन सेशन, और हर सेशन के पहले हम कुछ वीडियोस देते हैं जो आपको कम से कम तीन बार देखने होते हैं। उसमें कुछ डाउट्स एंड क्वेरी रहेगी वो भी हम वहाँ पे कवर करते हैं, उस पर रिवीजन होता है। तो ये तीन सेशन के बाद हम मिलते हैं हैंड्स ऑन वर्कशॉप में। तो हैंड्स ऑन वर्कशॉप के पहले वाला जो वीक रहता है वो वीक पे हम जो है आपको जो वर्कशॉप में आप सीखने वाले हो उसके कुछ वीडियोस हम ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर देते हैं। You just have to go through them as a movie. तो जिसमें आपको कंसेप्ट पता चल जाता है कि what exactly you are going to learn there. तो फिर उसके बाद कोई कंफ्यूजन नहीं रहता है, आपका पूरा ध्यान जो है ना वो हैंड्स ऑन प्रैक्टिस पे ही रहता है। थियोरेटिकल पार्ट और बाकी कंसेप्ट जो है वहाँ पे क्लियर हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, it's a win win situation. आप जितना मेहनत घर पे लेते हो उतना ज़्यादा हम आपको तीन दिन में डिलीवर कर पाते हैं। अभी तीन दिन में क्या होता है, फुल्ली प्रैक्टिकल होता है, सुबह दस बजे से लेके शाम को सात बजे तक। इवन दो सात के बाद में भी हमारे सेंटर पे आप रात को ग्यारह बजे तक प्रैक्टिस कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और दूसरी चीज़ कि वहाँ पे हम ग्रुप बनाते हैं कि जैसे let suppose that we have thirty participants, तो so we make a group, three groups, and each and every group will be assigned by a dedicated mentor. तो मेंटर जो है, जब आप एक दूसरे के बॉडी पे प्रैक्टिस कर रहे हो तब जनरली क्या होता है कि टीचर आके सिखा के जाते हैं और फिर बोलते हैं प्रैक्टिस करो, फिर आप कर रहे हैं एक दूसरे के बॉडी पे और उसमें इंजरी कॉज हो रहे हैं। तो हमें ये भी नहीं करना है। वहाँ पे बहुत से लोग ऐसे होते हैं ना कि जो खुद को ठीक करने के लिए वहाँ पे आए होते हैं वर्कशॉप में एडमिशन लेने के लिए कि मैं खुद भी ठीक हो जाऊंगा और ये समझ भी लूंगा, और मेरा मिशन ही है ना हर घर healer. So I motivate my patient also कि learn this and deliver it to the person wherever you are possible. तो वहाँ पे एक मेंटर आपके साथ रहता है, तो आपको कैसे हाथ रखना है, कहाँ पे रख-, रखना है हाथ, आपको पाल्पेशन हो रहा है, फील हो रहा है हाथ को कि नहीं, ये सब चीज़ों पे आपको प्रैक्टिस करवाया जाता है। अभी आपने एक बॉडी पे तो पाल्पेट कर लिया, बट जैसे आपका दस लोगों का ग्रुप है तो एक स्टेप में एक नौ बंदे पे जब करूंगा, नौ डिफरेंट बॉडीज पे जब परफॉर्म करूंगा, then exactly I will come to know the concept behind that कि लॉजिक क्या है एग्जैक्टली। ओके, सो ये वे में you will not imagine कि तीन दिन के वर्कशॉप के बाद अगर वो फ्रेशर भी है ना, देन ओनली फोर्थ डे वो प्रॉपरली पेशेंट पे काम करना स्टार्ट कर देता है। ओके, क्यों? बिकॉज यहाँ पे उसका हैंड्स ऑन प्रैक्टिस ही उतना हो जाता है, विद कंसेप्ट होता है। अभी कोई आपको बोलेगा हम आपको एक सौ दस टेक्निक सिखाएंगे, सौ टेक्निक सिखाएंगे, तो ये सब ये जुमला है। ओके, टेक्निक तो आप आपके हिसाब से भी डेवलप कर सकते हो। ओके, सो मैंने एक ही मैनिपुलेशन करने के कई तरीके भी हो सकते हैं। सो हमें क्या कंसेप्ट अंडरस्टैंड करना है कि मुझे एग्जैक्टली इनर साइड अचीव क्या करना है, कौन सा वर्टिब्रा कहाँ से कहाँ मूव करना है, ये आपको जब बाहर इमेजिन हो जाएगा then you can do things by your own, you can develop your own comfort steps. Okay, तो इसमें ये इम्पोर्टेंट नहीं है जॉइंट और स्पाइन के पार्ट्स है ही कितने, तो उसमें 110 टेक्निक कैसे आ गई। तो कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है। 15 से 20 कुछ टेक्निक्स ऐसे है जिसमें ये सब आ जाता है, बस वो टेक्निक्स का फॉर्म जो है as per the patient complaint वो बिगड़ बदलते रहता है। ओके, सो ये एक कंसेप्ट है। फिर दूसरा, आपने यहाँ पे प्रैक्टिस किया, आप घर पे गए, अभी क्या होता है कि एक एग्जांपल देता हूँ कि आजकल यूट्यूब पे देख के भी लोग कार सीख रहे हैं ना, बराबर सीख रहे हैं, बच्चे देखते रहते हैं। तो आप बताओ कि यूट्यूब पे देखने के बाद सच में आपने नया कार लिया है, हाँ लोन निकाला है 20 लाख का, और यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हो, आपकी हिम्मत होगी वो कार पे बैठ के स्टार्ट करने की? यस और नो?
No sir.
यही होता है कि अ, आप दो दिन भी वो सब आप वीडियोस देख लो, कंसेप्ट अंडरस्टैंड कर लो, क्लच ब्रेक गियर क्या है, कैसे डालते हैं, सब चीजें आप थेरोटिकली बहुत स्ट्रांग हो गए। आप दो दिन भी मोटर ड्राइविंग स्कूल में जाके आपने रोज एक एक घंटा भी प्रैक्टिस किया ना, तो भी आप तीसरे दिन अपने कार पे बैठ जाओगे। सही है कि नहीं? बट वहाँ पे आपको एक कॉन्फिडेंस रहता है कि मेरे पास में कोई बेटा है, कुछ होगा नहीं, I can do the experiment. तो यही यहाँ पे तीन दिन में हमें वो कॉन्फिडेंस गेन करके जाना है कि जब किसी के अंडर ऑब्जर्वेशन आप प्रैक्टिस करेंगे, धीरे धीरे आपको वो कंसेप्ट जो है हैंड्स ऑन आते जाएगा और फिर जाके आप प्रैक्टिस करेंगे। तो प्रेशर कितना रखना है, हल्के हाथ से कैसे करना है। बहुत से लोग क्या करते हैं कि ग्रिप अप्लाई करते हैं या प्रेशर अप्लाई करते हैं या अपना पावर का यूज करते हैं, तो इसमें कहीं पे भी पावर का यूज नहीं है। अगर वन ट्वेंटी के जी का भी बॉडी है, then five feet person can also manipulate that body's lumbar. तो इसमें क्या करना है, पेशेंट के बॉडी वेट का यूज करना है। visceral में और वो ज्यादा चीज क्रिटिकल हो जाती है अंडरस्टैंड करना, तो ये सॉफ्ट हैंडेडली करना बहुत जरूरी है। वी आर, वो तो बीस लाख का कार है, ये ह्यूमन बॉडी तो उसका अनमोल है, इसका तो मोल ही नहीं है, और आप उसके साथ खेलने जा रहे हो। और दूसरा एक चीज मैं आपको कान मंत्र जो बोलते हो देता हूँ कि don't compare yourself with doctors. वो अपने लाइन में है, वो अपना प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपका प्रैक्टिस कुछ अलग हो सकता है। We are not a doctors, we are healers. और उसमें भी हीलर हम बोल रहे हैं इसके लिए नहीं है, आपको खुद को जस्टिफिकेशन होना चाहिए, बिकॉज ये फील्ड में आज के डेट में कोई ऐसा डिग्री नहीं है कि आपने ये कंप्लीट कर लिया तो then you become a healer.
बराबर। तो ये सेल्फ सर्टिफिकेशन खुद को देना बहुत जरूरी है कि मैं सच में ये कर पा रहा हूँ क्या। तो कुछ भी चीज करने से पहले आपको उसका कंसेप्ट मालूम होना जरूरी है कि मैं क्या कर रहा हूँ और इसका फायदा क्या होने वाला है, ये तो अलग है, लेकिन ये अगर गलत तरीके से हो गया या फिर अननेसेसरी मैंने कर लिया तो इससे क्या प्रॉब्लम अराइज हो सकते हैं, ये मालूम होना बहुत जरूरी है। और इसी के लिए हम आपको यहाँ पे बुलाते हैं और बिठा के ये समझाते हैं कि what will be the contraindication, अगर इनकेस ऐसा होता है तो क्या हो सकता है, फिर अगर वहाँ से प्रॉब्लम अराइज होता है तो उसको कैसे रिहैब करना है। ये चीजों के लिए आपको लाइफ टाइम मेंटरशिप रहता है। Even though after workshop for next two months we provide a same kind of lectures every week for the next batch and our previous students also. तो एक ग्रुप में आप आएँगे जहाँ पे सब बाकी भी आपको स्टूडेंट्स मिलेंगे। We have taught more than 450 students so far in last three years. तो वो भी आपको वहाँ पे मिलेंगे। उसमें कुछ डॉक्टर्स है, कुछ थेरेपिस्ट है, अ, सब मिलेंगे आपको वहाँ पे, मतलब ऑर्थोपेडिक से लेके एमबीबीएस से लेके सब लोग मिलेंगे जो जिन्होंने Holistic Approach डेवलप किया है और जिन्होंने पेशेंट को पेन फ्री लाइफ देने के लिए काम करने का जो है जिम्मा उठाया है। वैसे लोग सब चीजें सीखते हैं। ओके, सो अननेसेसरी कोई भी चीज हमें पेशेंट के ऊपर नहीं करनी है। तो जितना बोलूँगा उतना कम है। इतने में से आपको अगर कॉन्फिडेंस आया होगा कि what we are, सच में हम बेस्ट है, राइट चॉइस है कि नहीं है, then you can take your decision. बाकी आपको और कंफर्मेशन लेना है, आप यूट्यूब पे जा सकते हो, इंस्टा पे जा सकते हो, पेशेंट के रिव्यू देखो, स्टूडेंट के रिव्यू देखो, ट्रेनिंग के भी कुछ वीडियोज है, आप वो भी देख सकते हो। बट मेरे एंड से मैंने ये जितना आपको बताया है, अगर आप उस पे उससे कन्वे होते हो then you can enroll for the course. Okay, तो कोर्स का फीस वगैरह क्या है, डेट्स क्या है, ये भी मैं आपके सामने अभी लेके आता हूँ। सो मीनवाइल आपके कुछ डाउट्स रहेंगे तो आप जरा नीरज सर से डिस्कस कीजिए।
सर वो
जी सर।
सर मैंने एक चैट बॉक्स में एक सवाल डाला है
यस,
कि स्लिप क्यों होता है?
यस, आंसर करेंगे, आप अनम्यूट करके भी आंसर कर सकते हो। मीनवाइल जो सेशन हुआ है उसके ऊपर कुछ क्वेरी रहेगा तो पाँच मिनट हम क्वेरीज लेते हैं। You can unmute yourself. फिर हम लोग लास्ट पॉइंट पे जाएँगे। फीस कितना है? फीस बहुत ज्यादा नहीं है, जितना फीस हमें लगा है ये सब सीखने में, कलेक्ट करने में, उसका मैं बोलता हूँ सर पाँच परसेंट भी नहीं है फी, पाँच क्या टू परसेंट भी नहीं है। Okay, so yes, interactive session होना चाहिए।
Any doubt and query?
Okay sir, in chat you can find.
तो स्लिप डिस्क क्यों होता है? मेरे पहले वेबिनार में हमने विद स्लाइड ये सब देखा है, बट अभी आज ओरली देख लेंगे। बट कोई रिप्लाई करेगा तो बताएँगे, नहीं तो रहने देते हैं। Yes Neeraj sir, you elaborate for our viewers of YouTube.
अगर कोई भी आपको, अ, ये कायरोप्रैक्टिक वर्कशॉप, अ, के बारे में कॉल करता है या बोलता है कि आप हमारे पास एनरोलमेंट करो, तो उसको सिर्फ ये पूछना कि कायरोप्रैक्टिक जो किस, उसका थंब रूल क्या है, वो किस बेसिस पे चलता है, उसका जो बेस है वो क्या है। अगर उसका सही जवाब उसने दे दिया तो आप समझ लेना कि वो सही है। कायरोप्रैक्टिक जो है वो तीन चीजों पे चलता है, that is subluxation problem, facet joint problem और डिजेनरेटिव प्रॉब्लम। और स्लिप डिस्क क्यों होती है? क्योंकि आपके मूवमेंट में आपके हर एक जॉइंट की आर्टिकुलेशन प्रोसेस होती है। आर्टिकुलेशन प्रोसेस ही जो कितने डिग्री में वो वर्टिब्रा मूव होना चाहिए। स्लिप डिस्क तभी होता है जब एक सेकंड के अंदर, एक सेकंड के अंदर आपके तीन से ज्यादा मूवमेंट होते हैं, तो वहाँ पे हो जाता है क्रिएट टॉर्क। आपने टॉर्क शब्द सुना होगा, बहुत सारे जो कार्स होती है, स्पोर्ट्स बाइक होती है, उसमें टॉर्क शब्द यूज होता है। जो टॉर्क मतलब रेस जो करते हैं उसको हम टॉर्क बोलते हैं। तो ये जो टॉर्क होता है, जब एक सेकंड में आप तीन से ज्यादा मूवमेंट करते हो तो वो टॉर्क क्रिएट होता है और वहाँ पे फोर्स बढ़ जाता है। तो वो वर्टिब्रा पे फोर्स बढ़ने की वजह से दो वर्टिब्रा जो है वो टॉर्क होता है और वो वर्टिब्रा जो है वो मिस अलाइन हो जाते हैं और उस दो वर्टिब्रा के बीच में जो साइनोवियल फ्लूइड होता है जिसको गादी बोलते हैं वो बाहर आती है और उसको स्लिप डिस्क हो जाता है।
और सर ये डिस्क जो बाहर आता है उसका डिसेक्टॉमी करने बोलते हैं, ऑपरेट करने बोलते हैं, बट ये डिस्क जो है रीअलाइन होता है क्या, रीएब्जॉर्ब होता है क्या?
हाँ।
मतलब ये through the way of way of viewers में पूछ रहा हूँ।
Manual, manual medicine, manual medicine, osteopathy is manual medicine. तो आप उसको जो आपके पोस्चरल एबनॉर्मलिटीज है वो कायरोप्रैक्टिक से एडजस्ट करो, जो जिस पे प्रेशर आ रहा है। प्रॉब्लम तब आता है आपके लंबर में, प्रॉब्लम तब आएगा जब आपका मस, एक मसल जो ओवर वर्क करेगा, एक मसल अंडर वर्क करेगा। फॉर एग्जाम्पल आपका हैमस्ट्रिंग जो है वो ओवर वर्क करेगा, आपका A S I S, P S I S, calf muscle under work करेंगे। मैं जस्ट एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, तो तब उस पर प्रेशर आएगा।
सो, जब कभी भी आपको अगर लेफ्ट साइड में प्रॉब्लम आ रहा है किसी भी का, तो आप अगर उसका असेसमेंट करोगे तो आप देखोगे उसका राइट साइड ओवर वर्क कर रहा है, जिसकी वजह से लेफ्ट पे ज्यादा प्रेशर आ रहा है और लेफ्ट ओवर यूज होके उसमें प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है। तो हम जो है उसका पूरा बायोमैकेनिक्स एनालिसिस करके उसका पोरेक्शन, पोस्चर करेक्शन, उसके आर्थोटिक्स करेक्शन करके वो पेन, पेन फ्री उसको हंड्रेड परसेंट उसको हम क्योर कर सकते हैं। कुछ डाइट, उसकी मेंटल स्टेट ऑफ माइंड क्या है वो भी बहुत मायने रखता है। अगर वो काफी निगेटिव है तो उसकी रिकवरी थोड़ी डिफिकल्ट जाती है। दूसरा सबसे मेन रीजन स्लिप डिस्क या लोअर बैक बैक पेन का प्रॉब्लम है कॉन्स्टिपेशन। जिसका पेट ठीक से साफ नहीं होता है, उसको वॉशरूम पे जाने के बाद उसको क्या करना पड़ता है, उसको प्रेशर एग्जर्ट करना पड़ता है, उसका जो मोशन है इजीली पास नहीं होता है, तो इसलिए उसको ऐसे प्रेशर क्रिएट करना पड़ता है। जब वो प्रेशर क्रिएट करेगा तो उसका इंपैक्ट सीधे हमारे वर्टिब्रा, हमारे स्पाइन पे जाएगा। इसकी वजह से लो बैक पेन या बैक रिलेटेड, लंबर रिलेटेड जो प्रॉब्लम होते हैं, उसका दूसरा सबसे बड़ा मेन रीजन वही है। तो it's everything is connected. So back pain है तो उसका पेट साफ नहीं हो रहा है, आप उसको इसीलिए असेसमेंट, डायग्नोसिस, हिस्ट्री, काउंसलिंग, ये सब जो पार्ट है जो कहीं पे भी नहीं सिखाते, ये सारी जो डीप इन डेप्थ एनालिसिस है वो हम आपको सिखाएँगे।
Yes sir. सो, अपना वर्कशॉप जो है उसके बारे में मैं एक पाँच मिनट में फटाफट ये सब खत्म कर देता हूँ, तो आपको कोई क्यूरियोसिटी नहीं रहेगा। तो वर्कशॉप जो है हमारा अपकमिंग वर्कशॉप है। We use to conduct every month because पहले एवरी थ्री मंथ में हम करते थे, फिर टू मंथ पे आए frequency. Now we are conducting every month because advance enquiries रहती है। और अभी हमने ऑनलाइन जो है चीज़ें वो टोटली बंद करके ऑफलाइन कंपलसरी किया है। सो ऑल ओवर इंडिया से लोग जो है आ भी रहे हैं। अभी इसी बैच में कोलकाता, हरियाणा और उड़ीसा से भी कैंडिडेट्स है और साउथ से भी है, केरला, बैंगलोर और हैदराबाद से, तो एरिया से भी है। So this is three days hands on workshop. एक दिन पहले ही आपको आना है वर्कशॉप के लिए। एक दिन पहले नासिक में पहुँच जाओ या फिर मॉर्निंग में शार्प दस बजे हम स्टार्ट करते हैं। तो अभी हम ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हमें जो कोर्स मिल रहा है उसका वर्थ क्या है। So instead of making it animation मैं सीधा स्लाइड्स पे आता हूँ। तो कोर्स फी, आप डरिए मत, ये कोर्स फी नहीं है। तो वर्थ रुपीज हमें क्या मिल रहा है, मतलब एक इसमें हम एक बार वो जरा देख लेते हैं। So what we are getting, anatomy and physiology lecture of paramedical college with his personal, ये तो आपको अ, हम रिकॉर्डेड फॉर्म में भी दे देंगे। And then also with the जैसे हम हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करेंगे उसके साथ में भी हम ये एनाटॉमी रिवाइज करते चलेंगे। तो उसका आप पीडीएफ्स, उनके सेशंस जो अभी देखेंगे किसी प्रोफेशनल के, then still you will you have to charge this much to get that content only. Three days hands on training by expert, expert वहाँ पे आ रहे हैं, तो जैसे मैं अभी एक एक्सपर्ट भी वहाँ पे रख के आपको ट्रेनिंग दिलवा सकता हूँ ना, सही है। बट मैंने क्या किया है, वहाँ पे एक के जगह पे तीन लोग हम वहाँ पे इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। सो वो सब अपना ओपीडी जो है कॉम्प्रोमाइज करके वहाँ पे तीन दिन के लिए आ रहे हैं। तो कोई एक एक्सपर्ट भी आता है, देन आल्सो थ्री डेज का आज का जो ट्रेनिंग कॉस्ट बनता है, जो भी इंटरनेशनली साउंड एक्सपर्ट है उसका थर्टी थाउजेंड के नीचे नहीं है, और सिर्फ वर्कशॉप का, ठीक है। उसके बाद में क्या होता है कुछ नहीं, वो मालूम नहीं, in the form of session. BSS का वन ईयर सर्टिफिकेशन कोर्स का सर्टिफिकेशन विद इन थ्री मंथ्स हम कवर करके फ्लेक्सिंग लर्निंग मोड पे देते हैं। तो ये किन के लिए, जो ऑलरेडी डॉक्टर से उन्हें ये सर्टिफिकेशन नहीं भी होगा तो सिर्फ वर्कशॉप कंप्लीशन का सर्टिफिकेट कॉलेज के नाम से और हमारे एकेडमी के नाम से लेके यू कैन स्टार्ट. और अगर आप कोई हेल्थ प्रैक्टिशनर नहीं हो, आप फ्रेशर हो और आपको इसमें आना है, then you have to go for this certification. तो उसके बारे में भी आप, हम आपको जानकारी देंगे, वो इंक्लूड ही है इसमें। बस नॉमिनल एडमिशन चार्जेस जो है वो बाद में आपको आफ्टर वन मंथ पे करना होता है, वो मैं आपको बताऊंगा आगे जाके। So recording of all techniques, ये भी नहीं मिलता है, बोला जाता है बट मिलता नहीं है। लेकिन हमारे वर्कशॉप में हम साइमल्टेनियसली जैसे ही आप कुछ टेक्निक सीखते हो, at the same time we keep on putting those videos on your WhatsApp and Telegram channel, तो वो देख देख के भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। और वीडियो बनाने के लिए होल्ड नहीं रहती, वहाँ पे एक डेडिकेटेड पर्सन असाइन किया होता है जो ये सब वीडियोस आपके लिए क- लेता है और आपको देते रहता है। सो काइनेसियो टेपिंग है, S T T, myofascial release techniques, पंचगव्य के कुछ रेमेडीज भी हम बताते हैं जब अ, कुछ visceral इशू जैसे रहते हैं तो वो हम एड्रेस नहीं करते सपोज दैट इसमें कि जैसे शुगर है, बीपी है, वात बढ़ गया है, सब चीज़ें, तो उसके लिए भी कुछ रेमेडीज है। Live one to one sessions by expert, हर महीने में हम चार लेते हैं और उन्हीं एक्सपर्ट के साथ आप आफ्टर सेशन आप कभी भी इंटरेक्ट कर सकते हो, पर्सनल नंबर भी आपको शेयर किए जाए। तो सो सबका अगर जोड़ लेंगे, और visceral मैनिपुलेशन वर्कशॉप कोई भी आप, पहली बात तो ये आपको मिलेगा नहीं बहुत जगह पे, और मस्कुलोस्केलेटल इशू से रिलेटेड जो भी visceral मैनिपुलेशन होते हैं वो सब हम इसमें कवर करते हैं। तो ये आपको समझेंगे ऐसे लैंग्वेज में, ऐसे भाषा में, आपको मिलेगा भी तो सिखाएंगे नहीं। ओके, सो ये सब का अगर जोड़ लेंगे तो हम लगभग one lakh sixty thousand worth rupees का कंटेंट जो है आपको यहाँ पे मिल रहा है।
ठीक है, तो इसमें कितना फीस रखना चाहिए, क्या लगता है आपको? ये जो मैं दे रहा हूँ तीन वर्कशॉप, बोन सेटिंग भी आ रहा है, आईएसटीएम भी आ रहा है, एमएफडी आ रहा है, फंक्शनल कपिंग आ रहा है, visceral मैनिपुलेशन है और टेपिंग का भी हम आपको यहाँ पे प्रोटोकॉल्स दे देंगे। तो यहाँ पे ये सब हम कवर कर रहे हैं अंडर वन रूफ। पहली बात तो अंडर वन रूफ आपको कहीं नहीं मिलेगा, और आपने दस जगह पे जाके ये सब इकट्ठा भी कर लिया ना, तो भी इन सबका कोलेबोरेशन कैसे लगाना है, इन सबको कनेक्ट कैसे करना है और कैसे इस्तेमाल करना है, ये समझने में आपका बहुत सारा पैसा और समय निकल जाएगा जो यहाँ पे आपको रेडीमेड मिलने वाला है। ठीक है, सो अगर मैं जो बोल रहा हूँ आप समझ रहे हो तो ये हिसाब से अगर ये सब प्रोटोकॉल्स आप बाहर सीखने जाते हो और हम आपको अंडर वन रूफ दे रहे हैं विथ मेंटोरिंग, तो क्या लगता है कितना फीस चार्ज करना चाहिए? करो, रिप्लाई करो, रिप्लाई करो। आप सब इंक्वायरी करते हो, मुझे मालूम है, सब ऐड आप देखते हो, सब ग्रुप में आप हो, आपको मालूम है कहाँ पे क्या फीस है। रिप्लाई कीजिए, कितना फीस लेना चाहिए। ये प्रॉब्लम यही है कि आप अनम्यूट भी कर सकते हो तो भी अनम्यूट नहीं कर रहे। मैं बोल रहा हूँ चैट में रिप्लाई करो तो चैट नहीं कर रहे। तो क्या है कि मरने का डर है ना, ये सबसे आखिरी नहीं है, उससे पहले डर है बात करने का। मैंने अगर रिप्लाई कर दिया तो क्या रिप्लाई आएगा, मैंने अगर बोल दिया तो क्या सोचेंगे। तो ये एटीट्यूड के साथ हम पेशेंट को कैसे फेस करेंगे? Yes, Bharat Sonawane sir eighty के, मिलिंद सर कह रहे हैं फिफ्टी थाउजेंड, और किसी को कुछ फिगर? तो आपके लिए मैं इजी कर देता हूँ। इस और रिप्लाई आया कुछ fifty thousand, okay Akash sir. तो यहाँ पे since we are running the mission the fees will be discounted to the more than seventy percent. Seventy percent लिखा है, बहुत ज़्यादा, उससे ज़्यादा डिस्काउंट हो जाता है, but it will be a thirty five thousand only. Okay, so अभी ये आपके रेंज में आ गया थोड़ा। और थर्टी फाइव थाउजेंड में आपको क्या मिल रहा है अभी इसमें देखो कि ये दिवाली का जो वर्कशॉप है उसमें हमने और एक discount, actually discount for the one time payment होता है कि अगर कोई वन टाइम पेमेंट करता है तो हम उसको thirty one thousand five hundred में ही ये कोर्स दे देते हैं। Because you are believing us, we are getting money to do arrangements, to pay advance to the healers, trainers and for the advertisement. So We appreciate your effort कि आपने बिलीव किया, पूरा पेमेंट आप कर रहे हो, देन हम इकतीस पाँच सौ जो है पेमेंट कर देते। बट अभी ये बैच में हमने डिसाइड किया कि सबके लिए सेम ही रेट कर देंगे और उसके लिए आपको क्या करना है कि five thousand rupees advance payment करके जो है रजिस्टर करना है, ठीक है। सो ये फीस जो है अक्टूबर के बैच में जो भी आएँगे, मतलब आप प्रेफरेंस दिवाली के कामों को देते हो या फिर इकतीस पाँच सौ में आपका करियर बूस्ट करने को देते हो, तो मुझे लगता है कि खुद को ये गिफ्ट देना जो है ना, ये सच में बड़ा दिवाली गिफ्ट रहेगा। और वैसे भी उसके दो दिन बाद दिवाली स्टार्ट हो रहा है, so you have the time to enjoy. Okay, so ये भी थोड़ा खर्चा जो है दिवाली का बचा के, ये बजट तो अभी सबने निकाला ही है ना दिवाली के लिए, तो वो थोड़ा हम सीखने में डाल देंगे तो क्या हो जाएगा, your skill and your earning both will get multifold once you started the practice. तो ये माउथ पब्लिसिटी से ही होगा। और दूसरी एक चीज हम जो कंडक्ट करते हैं कि आप Divine Touch का जर्नी आप देख रहे होंगे, बहुत सारे लोग होते हैं तो पिछले तीन साल से हमें ऑब्जर्व कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो आपने देखा होगा कि how we have grown. जैसे अभी मैं कुछ स्लाइड भी शेयर कर सकता हूँ बट टाइम नहीं, बट जैसे मैंने एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया कॉर्पोरेट wellness सर्विस, ये मैंने क्यों स्टार्ट किया? बिकॉज मुझे सिर्फ आपको ट्रेनिंग देके मैंने कुछ पैसे बना लिए और फिर आप चले गए, ऐसे नहीं करना है। I am taking responsibility कि आपने वहां पे जाके अच्छा परफॉर्म करना चाहिए। दूसरा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं खुद ओन करता हूँ कि सिर्फ सिखाने से नहीं होगा, आपके हाथ को काम मिलना भी जरूरी है। तो इसीलिए मैंने कॉर्पोरेट wellness सर्विस ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया, जिसमें हम हमारे एरिया के इंडस्ट्रीज को विजिट करके कुछ डेमो सेशंस ऑर्गेनाइज करते हैं and we convince industries to do health camp for their employee. तो कुछ जगह पे कंपनी इन्वेस्ट करती है, कुछ जगह पे एम्प्लॉय खुद बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। और वो जैसे अभी नासिक में हम क्रॉम्पटन ग्रीव्स, महिंद्रा, थाइसन कर्व और भी जैसे कुछ बड़े ब्रांड है उनके साथ काम करें जिनका employee size more than thousand ही है। तो यहाँ पे हम जब कैंप्स कंडक्ट करते हैं then use to we use to call our good performing students for those camps, specially local area के हम प्रीफर करते हैं, जैसे फॉलोअप्स के लिए वो पेशेंट वहाँ पे हम भेज सके। तो यहाँ पे आपको एक्सपोजर मिलता है। दूसरा चीज़ है कि हमने अभी जो बिजनेस मॉडल जो है हमारा, या फिर जैसे हमने ग्रो किया थ्रू सोशल मीडिया होगा, या फिर कुछ एक जीरो रुपया भी खर्चा ना करते हुए भी आप आपके एरिया में कैसे अवेयरनेस ला सकते हो कि आप ऐसा कुछ सीख के आए हो और इससे आपको ये फायदा हो सकता है। तो with the use of free tools also आप कैसे खुद को प्रमोट कर सकते हो, हेल्थ कैंप आप कैसे लगा सकते हो आपके एरिया में।
और अगर आप हेल्थ कैंप लगाते हो, अगर सौ लोग वहाँ पे आते हैं तो इनिशियली आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, बट हमारे एंड से जो है हम कुछ मेंटर्स आपके लिए भेज देते हैं जो वहाँ पे वो हेल्थ कैंप कंडक्ट करके आ जाते हैं और वहाँ पे फॉलोअप क्या लेना है वो भी आपको सेम समझा देते हैं, then you continue their follow-ups. तो ये लेवल तक का सपोर्ट हम देते हैं। और तीसरा ऑप्शन है कि those who are capable, कि उनका एक प्रॉपर सेटअप है या फिर वो कुछ पैसा लगाने में कॉन्फिडेंस दिखा रहे, तो फिर we have the option of franchisee. But ये फ्रेंचाइजी ऑप्शन किसे देना है ये हम चूज करते हैं। हमारे पास तो डायरेक्टली भी इन्वेस्टर्स के ऑप्शन आते हैं कि गिव अस द फ्रेंचाइजी, हम ये पूरा सेटअप लगाते हैं, बट वहाँ पे कौन पेशेंट को फेस करेगा ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा मायने करता है। तो आप अगर प्रॉपर हीलर हो, काम कर रहे हो, रिजल्ट डिलीवर कर रहे हो, जितना दिमाग आप मेंटोर्स का खा रहे हो, ये सब रिपोर्टिंग यहाँ पे मेंटेन होता है और उसमें से कुछ जेम्स हम निकालते हैं और उन्हें जो है अपॉर्चुनिटी मिलता है to become a franchisee of Divine Touch. तो जैसे ही आप फ्रेंचाइजी बन जाते हो तो फिर आपको ये बोलना है कि व्हाट इज योर कैपेबिलिटी, आप दिन में कितना पेशेंट कर सकते हैं। आप बोलते हैं सर मैं दिन में दस कर सकता हूँ, आपको पंद्रह पेशेंट मिलेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसके लिए लगने वाला जो भी मार्केटिंग है, फॉलोअप कॉलिंग है, या फिर जो भी एआई टूल्स यूज करके एंगेजमेंट लाना है कस्टमर्स का, या आपके एरिया में हेल्थ कैंप ऑर्गेनाइज करना है, या फिर फ्री सेमिनार्स ऑर्गेनाइज करना है, ये सब काम हम करते हैं आपके लिए। और वहाँ से जो है आपका ओपीडी बूस्ट होता है और हर एक महीने में आपके पास एक मेंटर का विजिट भी होता है, जहाँ पे आप हर पंद्रह दिन में जैसे आप डिमांड करते हो वो हिसाब से आपको एक विजिट दिया जाता है, जहाँ पे जो रेड फ्लैग्स है या फिर जो पेशेंट आपसे नहीं हो पा रहे या फिर नेक्स्ट लेवल है, उनको आपको रिकमेंड करना है to the expert. Okay, so ये लर्निंग फेज रहेगा, धीरे धीरे आप भी वो सीखते जाएंगे, आप खुद को डेवलप करते जाएंगे और हम फ्री होते जाएंगे। Then we'll focus on another franchise. तो ये वैसे जो है हमारा मिशन हर गांव हीलर जो है, तो अभी महाराष्ट्र के पूरे छत्तीस जिलों में आ, हमारे सेंटर्स होने चाहिए। ये एक विजन एंड मिशन लेके हम लोग काम कर रहे हैं। Then we'll go for the और डीपर लेवल तक जाएंगे, गांव तक जाएंगे, देन घर तक जाएंगे। और इसमें हम लोग अभी अ, ये रेमेडीज भी लेके जाए कि आए हैं कि सेल्फ हीलिंग प्रोटोकॉल, आप खुद को सेल्फ हीलिंग कैसे कर सकते हो, तो वो भी हर घर तक हम प्रोटोकॉल्स पहुंचा के लोग उस वो खुद परफॉर्म कर रहे हैं, उनको रिजल्ट आ रहा है, देन वो सर्च कर रहे हैं कि हमारे एरिया में ऐसा प्रैक्टिस करने वाला कौन है, फिर आपके पास आ रहे हैं। ये चीज़ों में हम काम कर रहे हैं। दूसरा, we are the only one कि जो अल्टरनेटिव मेडिसिन में काम कर रहे हैं या फिर हीलिंग सेंटर, हीलिंग सेक्टर में है, and we have represented our self and our healers on the Zee चौबीस तास news channel. Then we have been awarded for our health camps, आरोग्य दूत करके जो है वो भी एक टाइटल मुझे मिला है।
जो एक ऑर्गेनाइजेशन स्टेट लेवल ऑर्गेनाइजेशन ने दिया है। Then several more few awards we have got from good celebrities और हीलर्स। तो ये सब रिकॉग्निशन क्यों आ रहा है कि ये सब तीन साल का पिछला जो बोलते हैं ना कि हमें हजार दिन देना पड़ता है किसी भी अ, काम को स्टार्ट करने के लिए, वो हजार दिन जैसे कंप्लीट होने लगे, so we are getting our rewards. So it is beneficial for us but much more than for you to become a part of Divine Touch family. Okay, so एक मिशन को लेके चलेंगे। So I want to generate my own hundred Nachiketas and you will be the one of them. उसके बाद आपको ये टू डेज का जो सेशन मिल रहा है, तो ये सब सीखने के लिए हमने जो है, जो रिसेंटली मतलब कुछ अ, साल पहले वर्कशॉप अटेंड किए थे, तब हमें सेवेंटी फाइव थाउजेंड कॉस्ट लगा था, वो हम फिफ्टीन थाउजेंड में प्रोवाइड करते थे I S T M M M B D का वर्कशॉप। अभी आपको जो है वो सिर्फ टेन थाउजेंड में इसमें हमने इंक्लूड कर दिया है, तो ये सब इंक्लूड है इसमें। ओके, बट मैं आपको वर्थ बता रहा हूँ, बिकॉज कुछ लोग होते हैं कि उम, जिन्हें हमारे स्टूडेंट्स भी होते हैं जिन्होंने I S T M के वर्कशॉप किए बट उनका बोन सेटिंग रह गया है या फिर बोन सेटिंग I S T M के visceral रह गया है, तो वैसे लोगों के लिए ये प्राइसिंग जो है हमने बायफर्केट की थी। और दूसरा कि जो लोग तीनों वर्कशॉप के लिए अ, अभी एनरोल कर रहे हैं और आज के वर्कशॉप में ही एनरोलमेंट कर देंगे, उनके लिए एक बोनस में लेके आया हूँ। आपको ये साढ़े बारह हजार का जो मैंने बोला था ना कि सेल्फ हीलिंग प्रोटोकॉल हमने डेवलप किए हैं, तो ये पूरा जो फंक्शनल रिलीज कपिंग का प्रोटोकॉल है, from neck pain to the feet toe, ये सब प्रोटोकॉल्स आपको यहाँ में हम जो साढ़े बारह हजार में हमारे एल एम एस पे हम इसका एक्सेस देते हैं, ये आपको फ्री में मिल रहा है for those who are registering for all three day workshop today in webinar strictly. Okay. Then additional courses we available are diploma in naturopathy and yogic science, diploma in physiotherapy and Ayurveda, diploma in Ayurveda massage and Panchakarma therapy, advanced diploma in Panchagavya therapy, spinal manipulation by naturopathy, diploma in cupping and ISTM, and master diploma in alternative medicine. ठीक है, तो ये भी कुछ जो है courses certification we are having through the flexi learning mode in collaboration with NIPS Paramedical College, and we are the only who are working in collaboration with any paramedical college. So, uh, our base is firm. Okay, तो जो भी यहाँ पे आपको डिलीवर कर रहे हैं सर्टिफिकेशन से या जो भी है, वो अपने आप में एक वैल्यू रखते हैं, बिकॉज आप एक <clears throat> प्रॉपर एंटिटी से ट्रेन हो रहे हो।
रेफरल, आपको अगर इसमें और डिस्काउंट चाहिए so you can get your own referral. यहाँ पे one thousand rupees per candidate referral किया है and ten percent discount for one time payment. One time payment का तो अभी कुछ इशू है नहीं, you do one time payment और register now, fees will be the same thirty one thousand five hundred. और ये जो डिस्काउंट वन थाउजेंड किया है उसको भी हमने अभी बढ़ा के two thousand five hundred rupees किया है फॉर वन रेफरल। ओके, और आपका अगर तीन लोगों का टीम हो जाता है तो आप तीनों को वो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का बेनिफिट मिलेगा। अ, आप अगर ग्रुप में आते हो, ग्रुप में बुकिंग करते हो और तीन से ज़्यादा होते हैं तो flat ten percent discount each and every candidate को मिलता है। तो इसके बारे में भी आप जानकारी ले सकते हो। ये सब बाद में होता रहेगा। First of all you have to register your seat, और जैसे ही आप सीट कंफर्म करेंगे आपको एनाटॉमी फिजियोलॉजी का वीडियो जो है इमीडिएट बेसिस पे व्हाट्सएप पे मिल जाएगा, आपको उस वो गो थ्रू करना है। अभी आप बोलेंगे इसमें फिजियोथेरेपिस्ट भी है कि सर मुझे तो एनाटॉमी फिजियोलॉजी पूरा मालूम है, ऐसा नहीं, हमें मालूम है, बट जो काइनेटिक चेन अभी यहाँ पे दिखाया, जो इमेज हमने दिखाया था, तो उसके वो दोनों के बीच का अ, आपको काइनेटिक चेन कैसे वर्क करता है, कैसे cervical pain is directly proportional to your foot posture और एंकल का इंस्टेबिलिटी, तो ये सब समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है। कैसे आप एंकल पे काम करके भी सर्वाइकल को अलाइन कर सकते हो with in a single sitting, तो ये सब चीज़ें उसको आप उसमें आपको समझ में आएगी। और इन बहुत अच्छे एक्सपर्ट के द्वारा आपको ये समझाया गया है वो वीडियो में। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि फाइव थाउजेंड रुपीज़ का पेमेंट जो है अभी कर देना है to confirm your seat, and so effective fees will be thirty one thousand five hundred. Additional four thousand now for visceral workshop, so registration fees will be nine thousand. ठीक है, तो ये लास्ट वेबिनार में हमने किया था कि अ, पहले दो अ, जो सेशन थे वो कंपलसरी थे और तीसरा हमने ऑप्शनल रखा था। तो इसीलिए पहले दो सेशन का फीस था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ और फिर दूसरा जो था उसका साढ़े बारह हज़ार था, और तीनों को कंबाइन करके हमने थर्टी फाइव थाउजेंड किया था। अभी हमने क्या किया है, ये सेशन से तीनों कंपलसरी कर दिए हैं। सिर्फ हमारा अगर प्रीवियस स्टूडेंट है जिसने कोई एक सेशन किया है तो फिर वो, अ, बाकी दो, दो सेशन का ही फीस पे करके एनरोल कर सकता है और बाकी सेशन को फ्री में अटेंड कर सकता है, री अटेंड कर सकता है। तो आज के केस में आपको क्या करना है, since we are meeting online, तो आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो है वो पेमेंट करके आपका सीट जो है अभी कंफर्म करना है। दूसरी बात, अगर मैं नहीं आ पाया तो कोई बात नहीं है, फाइव थाउजेंड में आपको लेक्चर्स तो मिल ही रहे हैं। Then आप नहीं आ पाए तो अगले दो ट्रेनिंग तक आपका जो है एडवांस कंसिडर किया जाएगा। Still if you are not able to come for the training, so उसके रिवॉर्ड में आपको कुछ study material pro, study videos provide किए जाएँगे और वहाँ पे वो फाइव थाउजेंड आपका कंपनसेट हो जाएगा। ओके, सो ये प्रोविजन भी अवेलेबल है। And more you refer more discount you will earn, ये चीज़ें हैं। तो पेमेंट कहाँ पे करना है आपको, ये नंबर आपके सामने जो फ्लैश हो रहा है double nine three zero double nine double two seven one, Divine Touch के नाम से आएगा और Ashish Suryavanshi भी वहाँ पे लिख के आएगा। तो कहीं पे Divine Touch आएगा, कहीं पे Divine Touch by Ashish Suryavanshi ऐसा लिख के आएगा। तो सही हो आप, आपको उस पर पेमेंट करना है और इसी नंबर पे आपको व्हाट्सएप कर देना है, तो आपका सीट कंफर्म हो जाएगा और फिर आपसे आधार कार्ड भी लिया जाएगा फॉर द रजिस्ट्रेशन। फिर उसके बाद आपको हमारे एंड से कॉल आएगा, फिर आपका बैकग्राउंड क्या है, आपको डिप्लोमा के लिए अप्लाई करना है क्या, तो उसके एनरोलमेंट की प्रोसेस क्या है। और मैं एक बता दूं कि thirty one thousand five hundred में diploma in traditional bone setting का सर्टिफिकेशन इंक्लूड नहीं है। जिनको ज़रूरत है उन्हें क्या करना है, पहले एक महीना तो सबको प्रैक्टिस ही करना है, उसमें वो सब कवर हो जाएगा। और after one month you have to pay only seven thousand five hundred rupees, which is the registration fee only I am charging, not a whole fee, and that amount you have to pay to the college. And uh, आपका जो है वहाँ से डिप्लोमा का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। फिर आपको कुछ करस्पॉन्डिंग क्वेश्चन शीट्स रहेंगी, वो सबमिट करना है, कुछ वीडियोस, तो ये सब अगले दो महीने में कवर करके at the end of third month आपको जो है वो वन ईयर का डिप्लोमा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करके थ्रू फ्लेक्सी लर्निंग मोड, और उसका प्रैक्टिकल का पार्ट तो आप यहाँ पे तीन दिन आके कर ही रहे हो, तो ये सब कवर करके you will be allotted the diploma. तो ये प्रोसेस इसमें रहेगा। So these are our certifications, various certifications और कोर्सेस है। और इसमें आप देखेंगे कि बीएसएस के सर्टिफिकेशन पे ऑलरेडी जो है ये अरब कंट्री में, दुबई में जॉब कर रहा है ये बंदा, तो उसको वहाँ पे भी वीज़ा अप्रूव हो गया एंड ही इज़ परफॉर्मिंग. और अभी रिसेंटली भी मुंबई से और एक सर गए, वो भी मिडल ईस्ट में ही गए, सऊदी में, तो उनका भी वीज़ा वहाँ पे अप्रूव हो गया। So it is a valid certification और इसके बेसिस पे है जो आप आपका थेरेपी जो है आप दे सकते हो या फिर कहीं पे अप्लाई कर सकते हो। सो डिपेंडिंग ऑन कहाँ से किया है ये भी इसमें मैटर करता है। और दूसरा बात, क्रॉस वेरिफिकेशन होता है। तो बीएसएस का अभी मेरे पास रिसेंटली एक सर्टिफिकेशन आया था, diploma in traditional bone setting and chiropractic थेरेपी, ऐसा कुछ तो लिख के आया था। तो पहले बात तो कायरोप्रैक्टिक वर्ड यूज नहीं कर सकते, इट इज पेटेंटेड, और ऐसा कोई सर्टिफिकेशन कोर्स नहीं है पीएसएस में। तो डुप्लीकेट जो है इसी पे एडिट करके ये सब बनाया जाता है और वैसे प्रोवाइड भी किए जाते हैं। तो मेरे पास चाहिए तो वैसे प्रूफ भी है, बट मुझे किसी का नाम नहीं लेना है यहाँ पे। तो best of luck to all of those. तो दुकान कब तक चलेगी, जब तक चल रही है चला दो, ठीक है। तो लेकिन आपको जो है ये जागरूकता यहाँ पे दिखाने की बहुत ज़रूरत है। तो जो रजिस्ट्रेशन नंबर आता है वो वेबसाइट पे रिफ्लेक्ट हो रहा है क्या, ये सब चीज़ें देखना बहुत ज़रूरी यहाँ पे हो जाता है। और हम इसके बारे में ज़्यादा सजग रहते हैं बिकॉज हम ऑलरेडी हमारा कोई अच्छा प्रोफेशन से हम ये मिशन को ही हमने प्रोफेशन बना लिया है, तो इसमें आके उल्टा सीधा ना कुछ हो जाए तो इसके लिए पहले से ही हम जो है प्रॉपर सेफ वे से क्रॉस दस बार क्रॉस वेरीफाई करके ही कुछ ऑप्शंस जो है मार्केट में लेके आते हैं। Okay? और कौन-कौन लोग हमारे से ट्रीटमेंट ले रहे हैं, या फिर लोगों को कायरोप्रैक्टिक और ट्रेडिशनल या फिर जो हम, हम थेरेपी जो दे रहे हैं, मतलब गांव देहात में जाके हड्डी चटकाने के लिए लोग जाते हैं, अभी वहाँ पे जो हीलर्स प्रैक्टिस करते हैं ना, उनको पहले हमने अप्रोच करना स्टार्ट किया था। बहुत सारे उसमें से आए हमारे पास, हमने उनको एजुकेट किया थोड़ा बहुत, एमआरआई क्या होता है, कैसे सिम्टम्स के हिसाब से आपको कौन सा पेशेंट करना चाहिए कौन सा नहीं, ये हाई वेलोसिटी हाई थ्रस्ट करना चाहिए कि नहीं, ये बहुत प्रयास किया, लेकिन नहीं सुनते, तो वो चल रहा है। लेकिन वहाँ से लेके एलिट क्लास तक उसे लेके जाना, कि मसाज थेरेपिस्ट से एलिट क्लास को कायरोप्रैक्टर तक लेके जाने के लिए हमने बहुत जो है ब्रांडिंग और इस पे खर्चा किया है। मसाज, नॉर्मल मसाज थेरेपिस्ट और मायोफेशियल रिलीज करने वाला थेरेपिस्ट में क्या डिफरेंस है? वहाँ पे 500 दे रहे तो यहाँ पे 1500 वो क्यों देंगे? तो इसके लिए भी Divine Touch ने जो है बहुत काम किया है। और ये जो, अ, पूरा मॉडलिटी है जिसे अल्टरनेटिव बोला जाता है, उसे एक प्राइमरी सोर्स में लाने के लिए और उसको एक प्रॉपर पॉश, अ, जो है उसको प्रोजेक्ट करने के लिए भी हमने बहुत सा काम किया है और हम करते रहते हैं। इसमें बहुत सारा पैसा समय भी लगता है, बट, अ, भगवान की कृपा से, गौ माता की कृ-, कृपा से वो होते रहता है, लोग मिलते रहते हैं, फाइनेंस भी मिलते रहते हैं और सब चीज़ें होती है। So we need more volunteers. और अभी हम, अ, very short we are going to present all this things, all our documentaries of patient reports. आप भी वो सब डेटा कंपाइल करो टू द गवर्नमेंट, और ये पैथीज जो है वो हम, अ, जो है क्लेम करने वाले हैं। सो दैट ये प्रोसेस से भी हम जा रहे हैं। तो जिन्हें भी रजिस्ट्रेशन करना है, you can start your registration process. 5000 payment करके स्क्रीनशॉट भेजना स्टार्ट कर दो, और बाकी यहाँ पे डाउट्स एंड क्वेरी हम अभी लेते रहेंगे।
Okay, so Neeraj sir, you can come ahead.
Yes sir.
अभी ओपन डिस्कशन हम स्टार्ट करते हैं और आपको टेस्टिमोनियल्स अगर देखने, मतलब हमारे जो ओल्ड स्टूडेंट्स हैं जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, गांव देहात अ, से भी आए थे और अ, या फिर सिटी में कुछ जॉब करते थे, यहाँ पे ट्रेनिंग लिया, फिर गांव में जाके प्रैक्टिस चालू किया और within a three to six month they have reach to the one lakh to three lakh rupees per month का अर्निंग जो है वो कर रहे हैं। वो क्यों इतना ग्रो कर पा रहे हैं? Because they are delivering result. Okay, और अलग अलग जिलों से, दूसरे स्टेट से भी उनके पास लोग आ रहे हैं। इसमें कुछ ऐसे भी है जो जस्ट रिटायर्ड टीचर थे या फिर रिटायर्ड ऑफिसर थे, लास्ट बैच में ही रिटायर्ड सीआईडी ऑफिसर आए थे, वो अपने गांव में अभी गौशाला वगैरह सब बना रहे हैं और ये होलिस्टिक हीलिंग में उनको आना था। So they have been recommended to, we have been recommended to him और वो वहाँ पे ट्रेनिंग लेने आए। तो ऐसे भी लोग हैं और वो after retirement they are generating the much more, five times more money from their profession. और उनका इतना एज होने के बावजूद भी वो प्रॉपर जो है वहाँ पे काम कर पा रहे हैं because of the technique, not the power. ये समझना जरूरी है।
सर अभी अ, जुलाई के जुलाई के कल ही मुझे हमारे एक हीलर का कॉल आया था, जो जुलाई की जुलाई की जो बैच में थे अ, सांगली से।
यस सर। यस प्रशांत जी, हाँ, उनके माँ के बारे में उन्होंने जुलाई में।
नहीं, जुलाई जुलाई की बैच में नहीं, जुलाई की बैच में
ओके, हाँ हाँ हाँ, यस, बॉडी बिल्डर, हाँ।
जो संकपाल विजय संकपाल जी थे, बॉडी बिल्डर।
यस
हाँ, तो उनका मुझे दो दिन पहले कॉल आया था, तो उन्होंने उनका एक्सपीरियंस शेयर किया कि तब से तो उस दिन तक उनके 105 पेशेंट हो गए थे,
यस
और वो भी शाम को सिर्फ तीन घंटे ओपीडी करते हैं। और उनको आईएसटीएम बोन सेटिंग तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन उनको आईएसटीएम और visceral से उनके जितने भी वेट लिफ्टर पावर लिफ्टर थे उनको उससे बहुत ज्यादा आ, अच्छा रिजल्ट मिला है और उससे उनके परफॉर्मेंस भी एनहांस हुआ है।
यस यस यस। तो सर यही रहता है, गुरु से चेला जो है वो अ, आगे निकल जाता है। तो वो अभी दो महीना ही हुआ रहेगा तो 105 पेशेंट उन्होंने कर लिए, तो ये बहुत अच्छा ग्रोथ है।
जी।
और नाइन्टी फाइव परसेंट केसेस में आपको कहीं पे भी हड्डी चटकाने की, तोड़ने मोड़ने की जरूरत नहीं होती।
नहीं गिरेगी।
लेकिन थ्रू द मार्केटिंग व्यू हम आपको ये भी सिखाते हैं कि हाँ, पेशेंट उसी के लिए आता है ना आपके पास कि उसको तो आवाज चाहिए, तो वो कहाँ से निकालना है और कहाँ से नहीं, ये भी हम आपको समझा देते हैं। ठीक है, तो सेफ सेफ वे में हमें काम करना है, किसी के बॉडी के साथ खिलवाड़ नहीं करना है और मोस्टली हो सके तो इनडायरेक्ट टेक्निक से ही किसी भी पेन का जो है रिलीफ हमें लाना है। और इसमें visceral जो है इसका इतना बड़ा मैजिकल पार्ट है, यू विल बी शॉक कि आपको पता चलेगा फोर्टी परसेंट जो पेन मस्कुलोस्केलेटल लगते हैं वो तो एक्चुअल visceral से रिलेटेड होते हैं। और किसी भी जैसे शोल्डर पेन है, नेक पेन है, आप उस पर हाथ भी नहीं लगाएंगे और आप अगर लीवर का फेशिया रिलीज करते हो तो आपको वहां पे दिखेगा कि इमीडिएट बेसिस पे रेंज बढ़ा है और पेन भी विद इन फिफ्टीन मिनट्स मैनेज हुआ है। बट वो कैसे करना है, कौन से एरिया में है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, सो ये मैजिक आपको लर्न करना है, नहीं आपको प्रैक्टिस करना है तो at least you can learn this, because इस एजुकेशन की बहुत ज़रूरत है। इसके बाद पोस्चर एनालिसिस, पोस्चर करेक्शन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप उतना भी सीख गए कैसे बैठना है, कैसे उठना है, मैं कैसे दिख रहा हूँ, मेरे अंदर क्या डिफॉर्मिटीज दिख रहे हैं, उसको रिहैब कैसे करना है, ये आपको भी पता चल गया तो भी आपके लिए और आपके फैमिली के लिए ये बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी। Yes, so I am sharing here my, uh, YouTube channel and, uh, social media platforms. So आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हो। ये इंस्टाग्राम चैनल है, यहाँ पे आपको पेशेंट के जो है टेस्टिमोनियल्स देखने मिलेंगे। And we use to conduct detox, uh, sessions also, detox camps also. और जो लोग बहुत अच्छा प्रैक्टिस करते हैं उन्हीं गिने चुने स्टूडेंट के लिए हम ये फुल बॉडी क्लींजिंग और लीवर डिटॉक्स का जो प्रोटोकॉल है उसका ट्रेनिंग रखते हैं, ये सबके लिए नहीं है। ठीक है, so the best you perform you will be rewarded more. Detox का रिव्यू देख लेते हैं।
मी रिसेंटली लिव्हर डिटॉक्सिफिकेशन केलं आणि मला त्याचे खूप चांगले रिझल्ट आले. सो मी सगळ्यांना सजेस्ट करेल की तुम्ही एकदा करून बघा, त्याचे खूप पॉझिटिव्ह फीडबॅक आहेत. आणि आय गेस माझा ऑलमोस्ट जो त्रास मला होत होता, लाईक मला बॅक पेन, शोल्डर पेन, मला ॲसिडिटीचा प्रॉब्लेम, इवन माझी स्किन त्याच्यावर खूप चांगला परिणाम झाला आहे. Like it's very helpful to me. So me definitely सगळ्यांना सजेस्ट करेल की तुम्ही एकदा करून बघा आणि त्याची प्रोसेस खूप नॉर्मल आहे आणि त्याचे काही साईड इफेक्ट्स नाही आहेत. So definitely I will suggest की तुम्ही एकदा करून बघा. ॲक्च्युली म्हणजे मला त्याचे खूप छान रिझल्ट आले म्हणून I just wanted to share my experience with you. So yes, thank you.
Sir ये लिवर डिटॉक्स क्या है ये भी थोड़ा सा आप एक्सप्लेन कर देंगे तो ठीक रहेगा।
हाय, माझे नाव सुप्रिया.
तो लिवर डिटॉक्स जो है वो अ, हमारे जो ऑर्गन्स है बॉडी के सारे, वो एक डेजिग्नेटेड मूव स्पेस में मूव होते हैं। लेकिन हम जो लाइफस्टाइल है, हमारा जो ईटिंग हैबिट है, उसकी वजह से हमारे बॉडी में एक्सेस टॉक्सिन्स बिल्टअप होते हैं। और जब ये टॉक्सिन्स बिल्टअप होते हैं तो ऑर्गन्स की मोबिलिटी और मोटिलिटी रिस्ट्रिक्ट होती है। तो visceral मैनिपुलेशन से हम क्या करते हैं, जो मोबिलिटी और मोटिलिटी रिस्ट्रिक्ट हुई है उसको रिलीज करते हैं, लेकिन उसके पहले जो बॉडी में टॉक्सिन्स बिल्टअप हुए हैं वो तो बॉडी में वैसे ही है, तो उसको क्या करेंगे, उसको हम लीवर डिटॉक्स करते हैं। तो जहाँ पे उनको पेशेंट को हम थोड़ा लूज मोशंस होते हैं, उसमें उनका पूरा लीवर डिटॉक्स होता है, उनकी कोरोनरी आर्टरीज फ्लश होती है, तो गैल स्टोन जो पित्त के खड़े बताते हैं, पित्त की पथरी बताते हैं, वो बाहर आती है। और एक लीवर साइकिल डिटॉक्स करने के बाद आ, छह महीने तक आपको हार्ट अटैक नहीं आ सकता है। आ, आज दोपहर को ही सर एक यूपी के पेशेंट है, उनको ट्वेंटी फोर्थ सितंबर को माइल्ड अटैक आया है, वो अभी भी हॉस्पिटल में एडमिट है, सेवेंटी परसेंट ब्लॉकेज है। आ, उनको डॉक्टर बोल रहे हैं कि उनको स्टेंट डालना है, दो स्टेंट उन्होंने डॉक्टर ने उनको सजेस्ट किए है और उनको नहीं डालने हैं। तो उन्होंने हमको उसी के लिए कंसल्ट किया था, कांटेक्ट किया था कि उनको ये नहीं करना है, तो हम उनकी कोई हेल्प कर सकते हैं क्या।
यस,
तो आ, उनको हमने सजेस्ट किया है कि आप ब्लड थिनर और उस पे कोई मेडिकेशंस करके आप एक महीना कैसे आप निकाल लो, क्योंकि अभी उनका हार्ट जो है वो वीक है थोड़ा सा। सो एक महीने के बाद हम उनका लीवर, किडनी और एसिडिटी क्लींजिंग करेंगे और उनको स्टेन वगैरह डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
ग्रेट ग्रेट। इनफर्टिलिटी के केसेस है तो ये भी आपको यहाँ पे हम एक्सप्लेन करेंगे, धीरे धीरे हम उसमें भी जाएंगे। ये मेरा जी चौबीस तास पे कुछ इंटरव्यू था, वो भी आप देख सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे।
इम्पॉर्टंट असतं आणि त्यामध्ये आपल्याला मदत करतं Divine Touch Healing Centre.
मैं लिंक सेंड है देखिए।
You know human garage ही जी कॉन्सेप्ट मी त्यांच्याशी गप्पा मारताना जाणून घेतली ती अतिशय
ये ह्यूमन गैराज क्या है, what practices we are doing in a human garage, तो ये भी आप देख पाएंगे। ह्यूमन गैराज का एक मेरे पास इमेज यहाँ पे है कि क्या प्रोटोकॉल हम हमारे पेशेंट को जो है हम देते हैं कि आपको आना है तो गैराज में आपको ये चीज़ें करवानी पड़ेगी, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल हम कुछ रिव्यू होगा तो देख लेते हैं।
यस, ये फिजियोथेरेपिस्ट मैम है, उन्होंने आफ्टर वर्कशॉप आपका अपना रिव्यू जो है वो शेयर किया है यहाँ पे। एक मिनट।
Here in Divine Touch for workshop, which I have attended for 2 days. Uh, it was for chiropractic and as well as for ISTM and myofascial release. So it was very helpful and, uh, it taught me so many things, new things. I discovered so many new things. So it was very helpful. All the members, all the staff over here was very, uh, helpful and calm also. They taught me so many things, uh, and also bonus you get here. So it is very nice to be here as a part of Divine Touch. Thank you very much.
ये एज ग्रुप के जब लोग हमारे पास आते हैं देन वी फील मोटिवेटेड कि ये सही समय पे आ रहे हैं, सही समय पे, even though after doing the their graduation in health care वो सीखना चाहते हैं ये हीलिंग या अल्टरनेटिव मेडिसिन। तो ये बहुत अच्छा स्टेप जो है, रिजल्ट्स हमें मिलने लगे। तो ये यूट्यूब चैनल का लिंक भी मैंने शेयर किया है, you can go through all this. अभी मैं थोड़ा लीवर डिटॉक्स या फिर बॉडी डिटॉक्स में हम क्या-क्या प्रोटोकॉल जो है वो लेते हैं वो भी मैं शेयर करता हूँ। Here it is. Okay, so ये फुल बॉडी क्लींजिंग का प्रोटोकॉल है। तो इसका भी बैच हम लोग अभी रखने वाले हैं आफ्टर दिवाली इन दिसंबर। तो दिसंबर तक those who will prove themselves as a genuine healer, कि आप जेन्युइनली प्रैक्टिस कर रहे हो जी जान लगा के, आप विद द नॉलेज, तो वो सिलेक्टिव मेंबर्स के लिए हम ये जो है एक्चुअली हमारा हेल्थ कैंप रहेगा और उसी में हम हमारे सिलेक्टिव को स्टूडेंट्स को इनवाइट करेंगे फॉर द ट्रेनिंग पर्पज। तो वहाँ पे उनके खुद के ऊपर भी ये हो जाएगा और दूसरों के ऊपर करते करते भी हम ये सब सीखेंगे। ओके, तो यहाँ पे देखो लीवर डिटॉक्स है, स्टमक एसिडिटी क्लींजिंग है, lungs cleansing, gall bladder stone cleansing. Gall bladder stone के तो आपको हर दस में से एक बंदा ऐसा मिलेगा जिसको गैल स्टोन का ऑपरेशन करने के लिए बोला है, और अ, वो केसेस भी आप इजीली हैंडल कर सकते हो ये प्रोटोकॉल से। तो visceral जो भी चैलेंजेस है जिस पे आप कभी काम नहीं कर सकते सकते थे, वो चीज़ों पे भी आप यहाँ पे जो है काम करना शुरू कर देंगे। सो ये आपका दायरा जो है बहुत बड़ा देगा पेशेंट करने का। ओके, देन उसके बाद ह्यूमन गैरेज में जो प्रोटोकॉल हम देते हैं पेशेंट को, मैं वो शेयर करता हूँ आपसे।
So this is our protocol कि जो हमारे सेंटर पे हम देते हैं, यहाँ पे लोग क्या है रेगुलर आ सकते हैं, और कोई अगर बाहर से आता है तो आईपीडी ऑप्शन आल्सो, उसमें पूरे पाँच दिन में यहाँ पे रुकवा के हम ये सब कंप्लीट कर लेते हैं। तो इसमें आप अगर देखेंगे तो full body human, the human garage protocol, the complete healing. अभी इसमें किसी को तकलीफ है वही उसी ने करना चाहिए क्या? नहीं। द ह्यूमन गैरेज कंसेप्ट हमने क्यों लाए? Because we are working with the gold gym. तो अब जब गोल्ड जिम में हम काम करते हैं तो वहां पे तो फिटनेस कॉन्शियस लोग हैं ना, तो वो हमारे कस्टमर कैसे बनेंगे? तो उनके लिए ही ये जरूरी है कि जैसे हम किसी कार की रेगुलर सर्विसिंग अलाइनमेंट करते हैं, हर दस हजार किलोमीटर के बाद बिना किसी के बोले हम उसका अलाइनमेंट के लिए लेके जाते हैं, तो वैसे हमारा तो ये मशीन जो है ह्यूमन बॉडी है, it's a most precious machine. हम इसका, इसका कभी सर्विसिंग, अलाइनमेंट, ऑयलिंग के बारे में सोचते हैं क्या? हम आ, कार का तो ऑयल और ये सब चीज़ें चेंज करते हैं, बट हमारे बॉडी का क्लींजिंग हम करते हैं क्या? तो ये समझ लेना बहुत ज़रूरी है। ये ड्राइंग कौन कर रहा है? ये अननेसेसरी काम करने ना तो निकल जाओ वेबिनार से। Okay, so there is no place for the jealous people. तो ये सब प्रोटोकॉल है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें कन्विंस करना भी बहुत इजी हो जाता है किसी को, and people use to come on a regular basis कि हर तीन महीने में ये अपने ह्यूमन बॉडी का जो है सर्विसिंग करवा लेते हैं। तो ये रिकरिंग अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करता है आपके कस्टमर के लिए, आपको बिजनेस देने के लिए, और ये उनके लिए ज़रूरी भी बन जाता है। ठीक है, तो इसमें जो है full body bone setting and spine alignment, full body muscle release, then ISTM and decompression cupping for the muscle toning, visceral manipulation and liver lifting, then liver detox, cleansing, gallbladder stone and stomach और इंटेस्टाइन का क्लींजिंग है जिसमें वात क्लियर हो जाता है, और उसके साथ में अगर उनको लगता है then they will go for the full body detoxification और क्लींजिंग थेरेपी आल्सो। तो ये सब सिटिंग का वैसे नाइन थाउजेंड कॉस्टिंग होता है, within six thousand nine hundred we are providing them the package for the one time payment. और उसके साथ फोर हंड्रेड रुपीज़ का कुछ हमने खुद न्यूट्रास्यूटिक प्रोडक्ट्स जो है हमने डेवलप किया है रिसर्च से। तो these are the soluble calciums, और इसमें लोजेंजेस के फॉर्म में, मतलब चॉकलेट के फॉर्म में है, जो थ्रू माउथ ही आपका एब्जॉर्प्शन जो है कैल्शियम का होने लगता है। तो ये कुछ प्रोडक्ट्स है, क्योंकि अ, बाकी तो डिफिशियंसी ऑटोमेटिकली कम होती जाती है जैसे आप क्लींजिंग करते हो, बट कैल्शियम लॉस अपना हमारा इतना बढ़ गया है और वो वो मात्रा में एब्जॉर्प्शन बहुत कम है, तो इसीलिए ये एक जो सप्लीमेंट है we use to give our customers. और ये हमारे स्टूडेंट्स के लिए भी इसका डिस्ट्रीब्यूटरशिप अवेलेबल है only for our students. So ये इस ये तरीके से इनोवेटिव चीज तरीके से आप भी आपके कस्टमर्स को उनकी नीड समझा सकते हो कि मेरे पास अगर आपने देखा होगा तो दस में से आठ बार ऐसे होता है कि जैसे लड़का अपने माँ को लेके आया उसके घुटने के तकलीफ के लिए मेरे पास, बट जाते वक्त वो मम्मी का भी और अपना खुद का भी पैकेज लेके जाता है। तो ये क्यों? जब आप ये तरीके से उनको कन्विंस कर पाएंगे तो हम काउंसलिंग कैसे करना है, क्योंकि काउंसलिंग ही सेवेंटी परसेंट है, साइकोलॉजिकल पेन सेवेंटी परसेंट है, काउंसलिंग में ही आपका हीलिंग भी सेवेंटी परसेंट है। तो उसके ऊपर काम करना भी हम आपको सिखाते हैं। और ये हमारे जो रेगुलर लेक्चर्स होते हैं एवरी वीक, इसमें ये सब पॉइंट्स जो है धीरे धीरे आते जाते हैं। ठीक है, so it's a journey and when you complete the workshop it is a start not the end, ये हमें समझना है। तो इतना है, बाकी आप सब मेरे सोशल मीडिया पे गो थ्रू कर सकते हो। कुछ क्वेरीज रहेगी तो और दस मिनट के लिए we will be here और आप आपके डाउट्स पूछ सकते हो। Thank you.